करंपूर चौखी प्रपहारी को दी थी लेकिन पंद्रा दिन से चौकी प्रभारी इधर उढ़्ची की बात करने के बात प्रार्थी को बेफ को बनाते चले आ रहे हैं प्रार्थी ने पुलिस से तंग आकर मुरदबाद आला धिकानियों से इंसाफ की गुहार लगाई है कि मेरी बेटी कोई क्यूवक 15 दिन पहले घर से बहला फुसला कर ले गया है जिसकी शिकायत उसने थाना मुनपार्णे की कारवाई की जाएगी मुनिपुर् निवासी जाहिद हुसान का कहना है कि पंधा दिन से छोगी प्रभारी करणपूर हम लोगों को इधर उधर की बात कहके ओए टालते चले आ हाई देख ने आई भी हूं थाने के चक्कर लगा रही हूं मेरी को ही सुनवाई नहीं हो रही पांस चक्कर थाने के हो गए पांस चक्कर चौकी के हो गए मुझे बैल आते हैं फुसलाते हैं और मुझे भेद देते हैं साफ पढ़ ही नहीं लिखी नहीं जात नहीं हमा क्या मा करूंगे लड़का है बाहर का रहने वाला है पुलिस ने क्या आप आए होते हैं कि हम मुकदमा जो है नहीं लिखने हम से पचारी के चक्कर नहीं लगाई जाना आप क्या चाते हैं मैं यह चाहती हूं मेरी लड़की मेरे घर आगा मुनिमपुर का रहने वाला हूं है और आज से 14-15 दिन पहले हमारी बेहन को बला फुसला के उसको ले गया है महले में आता जाता रह बता वो लड़का गंदासपुर के रहने वाला है टांडे में रह रहा है और नवेद उसका नाम है बब्बू का लाका है और एक जवेद है रात के दो बजे क्या असपास लड़की को ले गए है और अभी तक कोई पता नहीं चला थाने मूंडे के चक्कर खाटते काटते करन पर चोपी के चक्कर काटते हैं हम ठक चुके हैं कि चोपी पिरभारी ने क्या आजवसंद्या आपको कोई भी मिला सुंभाई नहीं हो पा रही और मिसे और चोपी इंचारज ने ये कहा कि मैं मुकदमा नहीं लिखू है मैं कहा अदालत के चक्कर काटते हूं ऐसी भूपी है